So hello everyone, I am Riddhi and you watching Sky Is The Limit. So अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है। ugc की तरफ से बोला जा रहा है कि कंप्लीट ऑनलाइन में पढ़ाया जा सकता है। कंप्लीट ऑनलाइन में पढ़ा के एग्जामिनेशन ऑफलाइन मोड पे अगर चाहे यूनिवर्सिटी तो ले सकते हैं, ugc की तरफ से बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है डिटेल्स में हम लोग जानेंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ अपडेट भी आपको देना है। उसके साथ साथ आपका एग्जामिनेशन मोड जो होगा आपका यूनिवर्सिटी का, वो किस मोड पे आपका एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यू और डिस्क्रिप्टिव, ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, डिटेल्स में हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को मस्ट शेयर करना क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, एंड वीडियो को लाइक करना। तो चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक वेबसाइट के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा जो कोई है आपका, आप देख सकते हैं गाइडली। गाइडली एक ऐसा वेबसाइट है जहां पे आप ऑल इंडिया का किसी भी आपका गवर्नमेंट एग्जामिनेशन हो, जिसके लिए मेनली हम लोग ट्राई करते हैं क्योंकि आपको पता है गवर्नमेंट एग्जाम कितना इंपॉर्टेंट है और अभी कितना कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है। तो इस सिचुएशन में गाइडली आपको सबसे ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट से शुरू करके टेस्ट सीरीज, आपको क्विज, डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज सब कुछ अवेलेबल मिलेंगे। डेफिनेटली ये वेबसाइट चेक कीजिए। नीचे अगर डिटेल्स में आप जाए तो आप देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पे स्मार्ट क्विज, टॉपिक टेस्ट, यहाँ पे आपका एसबीआई क्लर्क हो गया, पीओ हो गया, एफसीआई हो गया, आपका आईबीपीएस क्लर्क हो गया, डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशन का। अगर आप रिजर्व बैंक का कोई एग्जामिनेशन देना चाहते हैं, ग्रुप बी या फिर RBI assistant, RBI office attendant, कोई भी एग्जामिनेशन का यहाँ पे आपको सब कुछ डिटेल्स मिलेंगे। तो डेफिनेटली गाइडली वेबसाइट को आप लोग फॉलो कीजिए डेली। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा फॉर एवरी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन। तो चलिए अभी अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है मैं आपको दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं आया है द टेलीग्राफ पे। ugc क्या बोल रहे हैं, universities to offer up to 80% of any non technical academic program online. अभी यूनिवर्सिटीज 80% तक any non technical academic program online में प्रोवाइड कर सकते हैं, ना कि प्रोवाइड कर सकते हैं ऑनलाइन में, ऑनलाइन पढ़ा के OFFLINE EXAM भी ले सकते हैं, ये भी ugc की तरफ से बोला जा रहा है। चलिए और भी क्या बोला जा रहा है देखते हैं यहाँ पे। The University Grant Commission has proposed allowing universities to offer up to 80% of any non-technical academic program online, dismaying academics who say this would hurt the quality of education and entangle poor and rural students in problems of connectivity. मतलब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जहाँ पे सब कोई मना कर रहे हैं ugc को कि इसमें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन फॉल करेगा। उसके साथ साथ जो गरीब एंड रूरल एरिया में स्टूडेंट्स रहते हैं उनका कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम के लिए वो भी अच्छे से पढ़ नहीं पाएंगे। उसके, उसके चलते भी, उसके वो सब जान के भी ugc की तरफ से अभी ये बोला जा रहा है, ugc अभी सभी यूनिवर्सिटीज को अलाउ किए हैं कि eighty percent, 80% of their syllabus can be completed जो नॉन टेक्निकल एकेडमिक प्रोग्राम है इन ऑनलाइन मोड। और भी क्या बोला जा रहा है, the higher education regulator had last year allowed universities to offer up to 40% of non technical course online up from the 20%, uh, mandated in seventy, uh, 2017. Uh, about 100 universities have begun offering a few courses online under 40% mode. ये आपको पता है कि स्वयं ये सब डिफरेंट डिफरेंट कोर्स का 40% आपको ऑनलाइन में करवाया जाता है। अभी ये 40% छोड़ के भी और भी ज़्यादा 40% इसके ऊपर इंक्रीज किया जाए। बोला जा रहा है कि यूनिवर्सिटी अगर चाहते हैं तो 80% ऑफ सिलेबस ऑनलाइन में कवर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे और भी क्या यहाँ पे बोला जा रहा है। अब देख, मैं आपको दिखाता हूं डिटेल्स में। Under the current system, the 40% of online education is conducted only through ready-made material such as pre-recorded classes and massive open online course. MOOCs के थ्रू आपको पढ़ाया जाता है 40% अभी तक। अभी क्या बोला जा रहा है, which are e-content prepared by the subject experts. The universities are not allowed to conduct real-time virtual classes. The exams are held online too. But under the new proposal, the additional 40% of online education can be include virtual classes and the exams are held offline. मतलब जो additional 40% include हो रहा है, अभी ये new जो policy आया है इसके थ्रू 80% ही ऑनलाइन में पढ़ाया जा सकता है वर्चुअल क्लासेस के थ्रू। पहले क्या होता था मूक्स में या फिर डिफरेंट डिफरेंट और भी कोर्स में कि आपका रिकॉर्डेड जो कोर्स होता था वो आपको पढ़ाया जाता था। अभी वर्चुअल क्लासेस के थ्रू या फिर ONLINE CLASS के थ्रू, लाइव क्लासेस के थ्रू आपको 80% ऑनलाइन में पढ़ाया जा सकता है। उसके साथ साथ आपका एग्जामिनेशन भी ऑनलाइन में जो पढ़ा, पढ़ाया जाएगा आपको, ऑफलाइन में उसका एग्जामिनेशन भी लिया जा सकता है। तो यही यहाँ पे बोला जा रहा है ugc के तरफ से। इसका अभी सबको ही मतलब खिलाफ है, बहुत सारे टीचर स्टूडेंट्स मैंने ऑलरेडी आपको बताया है। उसके अलावा भी ugc अभी ये करने के लिए तैयार है। ugc बोल रहे हैं कि अभी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इसके लिए इंप्रूव होगा, जहां पे टीचर्स एंड स्टूडेंट्स समझ रहे हैं इससे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन फॉल करेगा। अभी अल्टीमेट ugc की तरफ से यही बोलना है कि मैक्सिमम सिलेबस ही ऑनलाइन में कंप्लीट किया जा सकता है। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ जा सकते हैं, मतलब कोई भी यूनिवर्सिटी को फोर्स नहीं किया जा रहा है कि आपको कंप्लीट करना ही पड़ेगा 80% सिलेबस ऑनलाइन में। यहाँ पे ये बोला जा रहा है अगर कोई यूनिवर्सिटी चाहते हैं ऑनलाइन में 80% पढ़ाना, जो टॉप 100 यूनिवर्सिटीज है वो तो डेफिनेटली कर सकते हैं। अदर यूनिवर्सिटीज को क्या करना पड़ेगा, उनका जो रैंक है वो इंप्रूव करना पड़ेगा, और अगर उनका रैंक इंप्रूव नहीं है तो ugc को उनको लेटर लिखना पड़ेगा। ugc वो कॉलेज का डिटेल्स चेक करेंगे, उसके बाद ही वो कॉलेज को अलाउ करेंगे ऑनलाइन में पढ़ाने के लिए। पर जो जो 100 जो नैक रैंक है हंड्रेड के आसपास है या फिर हंड्रेड हंड्रेड तक जिनका रैंक है वो डेफिनेटली एट्टी परसेंट तक अपना सिलेबस ऑनलाइन में अगर चाहते हैं तो पढ़ा सकते हैं एग्जाम ऑफलाइन में ले सकते हैं। तो यूनिवर्सिटी के ऊपर अभी पावर और भी इंक्रीज किया जा रहा है। अभी होपफुली यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन स्टडी को भी फोकस करेंगे। आपको क्या लगता है ugc ने ठीक किया है गलत किया है? आप डेफिनेटली कमेंट करके बताना। मुझे पर्सनली लगता है कि 80% थोड़ा ज़्यादा है, अगर 20% तक ये किया जाता तो ठीक है। 80% जो जो स्टूडेंट्स रूरल एरिया में रहते हैं या फिर जिनका पास इंटरनेट कनेक्टिविटी उतना अच्छा नहीं है उनके लिए डेफिनेटली प्रॉब्लम होगा। आपको क्या लगता है डेफिनेटली कमेंट करके बताना। यहाँ पे देखिए और भी बोला जा रहा है, he added there are enough studies that show a dead decline in the quality of learning and research among students participating in some of the online programs. Ultimately, the public universities in India will adopt these uh, disastrous measures under pressure from the ugc. The government uh, standards will suffer and the private universities will prosper. मतलब क्या बोला जा रहा है कि एडुकेशन का जो uh, यहाँ पे जो मेन एडुकेशन है वो अभी डेफिनेटली सफ़र करेगा इस रूल के लिए। यहाँ पे बोला जा रहा है डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स से, टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से भी, दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो टीचर्स एसोसिएशन है वो भी यहाँ पे इसके खिलाफ है। यहाँ पे ये बोला जा रहा है इससे जो अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स है, जो रूरल एरिया में रहते हैं, उनका डेफिनेटली प्रॉब्लम होगा एंड जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है वही ओनली प्रॉस्पर करेगा। तो अल्टीमेट क्या होता है, हम लोग को थोड़ा और दिन वेट करना पड़ेगा। ugc तो अभी तैयार है जो ऑनलाइन एडुकेशन है उसको डेफिनेटली प्रमोट करने के लिए। अगर हम लोग ये नहीं चाहते तो डेफिनेटली ये वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स को पता चले। और आप क्या चाहते हैं डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताना ताकि कोई भी ऑफिशियल के पास ये वीडियो अगर पहुंचे, कमेंट बॉक्स अगर कोई भी चेक करे तो डेफिनेटली आप लोग क्या चाहते हैं वो चेक कर पाए, तो डेफिनेटली चेक करना। एंड जो मैंने बताया गाइडली, वो गाइडली को डेफिनेटली आप लोग वो गाइडली वेबसाइट को फॉलो कीजिए। एंड आप मेरा promo code यूज़ कर सकते हैं SKY12, उसके थ्रू आपको 12% तक ऑफ मिल सकता है कोई भी कोर्स में, कोई भी आपका ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में।
स्टूडेंट्स का ये भी क्वेश्चन है कि एग्जाम किस मोड पे होगा, तो मैं आपको ये बता सकता हूँ वेस्ट बंगाल में मुझे पर्सनली लगता है ऑनलाइन में ही होगा। एंड एमसीक्यू makaut छोड़ के अदर सभी यूनिवर्सिटी होपफुली डिस्क्रिप्टिव टाइप जैसे आप एग्जाम देते हैं घर बैठे वैसे ही देंगे जैसे प्रीवियसली हुआ था। एंड makaut होपफुली फिर से एमसीक्यू एग्जामिनेशन ले सकता है, तो आपको डरने का जरूरत नहीं। ugc इन कॉमन बोले हैं, ऐसा नहीं कि इस सिचुएशन में ऑफलाइन में एग्जामिनेशन होगा। इस सिचुएशन में यूनिवर्सिटी के पास राइट है, जैसे वो चाहते हैं वैसे ही एग्जामिनेशन ले सकते हैं। होपफुली ऑनलाइन में ही होगा।